इस टाइम पे पाकिस्तान का मीडिया काफी खुश हो रहा है। जैसे आप सबको पता है कि संडे वाले दिन वर्ल्ड कप का फाइनल हुआ था और इंडिया हार चुका था। इंडिया के हारने के पीछे जो ऑस्ट्रेलिया की जीत थी, उस जीत को सेलिब्रेट ढाका के अंदर किया जा रहा है और ढाका के अंदर वो तारीफ की जा रही है ऑस्ट्रेलिया की टीम की और वो बुरा भला इंडियन टीम को बांग्लादेश के अंदर, ढाका सिटी के अंदर कहा जा रहा है। इस सब के ऊपर एक पाकिस्तानी मीडिया का एक रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट को देखेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे कि क्या पाकिस्तान भी बांग्लादेश की तरह इंडिया की हार पे खुश है। आइए आज की वीडियो आपके साथ शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों इंडिया की हार पे खुश है या नहीं। वीडियो देख के फिर आपके साथ बात करते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, भारत के क्रिकेट वर्ल्ड कप के अंदर शिकस्त फाश, गुरूर का सर तो नीचा हुआ, लेकिन किस तरह से भारत के इस वर्ल्ड कप फाइनल के मैच ने क़याम पाकिस्तान की याद ताज़ा कर दी है और दो कौमी नजरिया एक मर्तबा फिर सर उठा चुका है और दो कौमी नजरिए पर बात होना शुरू हो चुकी है, टू नेशन थ्योरी पर, जिसके बारे में कहा जाता था कि 1971 में सकूत ढाका के बाद ये दफन हो चुका है। लेकिन एक मर्तबा फिर कुछ ऐसी वीडियोस हैं, इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं नाज़रीन कराम जो आपके सामने रखनी है और आपके सामने कुछ ऐसे नारे, कुछ ऐसी वीडियोस रखनी है जिन्होंने बहुत कुछ क्लियर कर दिया। अच्छा, इस सब के अंदर भारत का अपना बहुत बड़ा किरदार है और इसका क्रेडिट जो है वो इंडिया को जाता है, इसमें पाकिस्तान का कोई कमाल नहीं है। ये सारी रियलाइजेशन जो है और रिसेंट टाइम्स के अंदर भी पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा हो, वहां पर मीडिया वॉर हो और बांग्लादेश के जो मुसलमान हैं उनके अंदर एक नफरत का जज्बा पैदा करने की कोशिश हो पाकिस्तान के लोगों के लिए, वो एक बड़े सिस्टमैटिक तरीके से इंडिया उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करता रहा है। लेकिन अपना हकीकी चेहरा इंडिया का आपको भी पता है क्या है और पूरी दुनिया को पता पता है क्या है। और इस सब के अंदर भारतीय टीम बहुत अच्छी टीम थी, भारतीय टीम ने बड़े बेहतरीन अंदाज में खेलना था और भारतीय टीम को होम ग्राउंड का एडवांटेज भी था, ये सब कुछ था। लेकिन भारत के जो क्रिकेट बोर्ड है उसने सोचा कि नहीं, ऐसे नहीं, हम ऐसे नहीं जीतेंगे, हम साथ दो नंबरी करेंगे, हम साथ बाकी टीमों के साथ ज्यादतियां करेंगे। ऊपर से फिर जो क्राउड है, क्राउड को इन्होंने नकेल नहीं डाली, पाकिस्तान को वीजे नहीं दिए पाकिस्तानी स्पेक्टेटर्स को, और बेचारे स्पेक्टेटर्स अगर कोई पहुंच गए जो वहां पे एक मैच खेल रही है टीम, उसका स्लोगन नहीं लगा सकते थे। चले छोड़े पाकिस्तान को, बांग्लादेश के फैंस को, बंगाली टाइगर्स को, वो हमारे भाई टाइगर्स हैं और वो उनका एक आपको पता है कि सिंबल है, उनके सामने उन्हें तैश दिलाने के लिए इनके स्पेक्टेटर्स ने, इंडियन जो वहां पे कुछ क्रिकेट शायकीन हैं उन्होंने वहां पर आग लगाई टाइगर्स को। ये क्या चीज है? ये किस चीज के लिए कर रहे हैं? इससे किस चीज की तस्कीन हो रही है? अपने आप को ही आप छोटा कर रहे हैं ना, आप अपना कद मजीद नीचे जमीन में आपका कद धसता जा रहा है। अच्छा, अब जरा बात करते हैं बांग्लादेश की। रिसेंट टाइम्स के अंदर हमने देखा है कि बांग्लादेश की यूथ जो है, जो वेल एजुकेटेड यूथ है, और सिर्फ वो जो एक प्रोपेगेंडा बुक्स होती हैं, देखिए अगर हम भी जो चीज पढ़ रहे हैं निसाब के अंदर, वो एक सर्टन माइंडसेट क्रिएट करने के लिए होती हैं, even here and in the in every country. लेकिन जो बांग्लादेश की यूथ है विद अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेट, और उन्होंने जब चीजों को खुद एक्सप्लोर किया, उन्हें भारत की चीजें भी पता चलना शुरू हो गई, भारत के हवाले से जो हकीकत है वो भी आश्कार हो रही है, और इसमें भारत अपने चेहरे से खुद नकाब हटाता जा रहा है। ऑल्दो जो वहां पे गवर्नमेंट है definitely it is pro India government, और अभी रिसेंटली इन्होंने इंडिया वालों ने एक फिल्म बनाई है which is a propaganda film actually, जिसमें बारीक वारदातें डाली गई हैं। प्रोपेगेंडा फिल्म वही होती है जिसे आप बेस्ड ऑन ट्रू इवेंट्स दिखा के बीच में हल्की हल्की जगहों पे कहीं कहीं डंडी मार जाते हैं। और इसके अंदर यह भी इत्तलात थी कि जो बांग्लादेश के वजीर हैं उनके साथ बड़ी क्लोज कॉपरेशन के अंदर वो फिल्म मुजीब वो बनाई गई, और इस सब के अंदर एक जज्बात जो है वो एंटी पाकिस्तान और भारत जो ये बात करता है कि हमारी वजह से हमने पाकिस्तान तोड़ा, हमने बांग्लादेश के क़याम में मदद की, पाकिस्तान उसे सकूत ढाका कहता है, बांग्लादेश के हमारे भाई उसे अपनी आज़ादी कहते हैं, it is their right वो ये कहें। लेकिन इस सब में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आप समझें कि भारत की इन तमाम तर एफर्ट्स के बावजूद, क्योंकि उनका रवैया, उनके अंदर बुग़्ज़, और फिर अभी रिसेंट टाइम्स के अंदर आपको पता है कि जो आ, मुसलमानों के खिलाफ वहां पर मामलात हुए थे, मुसलमानों के साथ जो प्रोटेस्ट हुए मुसलमानों के दिल्ली और वो सारे मामलात के अंदर, उस टाइम पे भी बांग्लादेश ने बहुत सख्त रिएक्ट किया। बांग्लादेश की गवर्नमेंट रिएक्ट करे ना करे, वहां की जो गयूर अवाम है वो रिएक्ट करती है। फिर कुछ इस तरह के इंसिडेंट्स भी हुए जो बांग्लादेश के नेबरिंग विलेजेस हैं इंडिया के साथ, इंडिया वाली साइड से भी कुछ हुआ, इधर से भी कुछ ऐसे इवेंट्स हुए, और आपको पता है कि रिसेंट टाइम्स के अंदर भी इस तरह की चीजें हुई हैं मसाजिद मंदिरों को लेकर, लेकिन मैं उस डिबेट में नहीं जाना चाह रहा क्योंकि वो एक चीज है, उस चीज को तो हम डिनाउंस करते हैं चाहे जहां पर भी हो। अब नाज़रीन कराम, जो इंटरेस्टिंग चीज हुई है वो ये है कि बल्कि इस सब के अंदर जो स्टेटमेंट है बड़ी दिलचस्प अशोक स्वाइन ने दी है, और अशोक स्वाइन आपको पता है कि प्रोफेसर हैं पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट के और एक बड़े सीनियर शख्स हैं, और इसमें उनका पता है कि पूरी दुनिया के अंदर वो एक एनालिस्ट के तौर पर भी मशहूर हैं। उन्होंने एक वीडियो लगाई है और लिखते हैं कि thousands of students of Dhaka University in Bangladesh celebrating in loudly when Australia defeated India in Cricket World Cup final in 1971 with India's direct intervention, East Pakistan became Bangladesh. What has gone wrong? यानी ढाका यूनिवर्सिटी जिसके हवाले से कहा जाता है कि यहां से इनकलाब जो है वो उठा था, उस यूनिवर्सिटी के अंदर हजारों तालिब इल्म ये मैच देख रहे हैं और जश्न मना रहे हैं भारत की हार का, भारत की शिकस्त का, और ये कह रहे हैं कि इस सब के अंदर ये जो यूनिवर्सिटी है ये और 1971 के अंदर भारत की मदद से ईस्ट पाकिस्तान को बांग्लादेश हमने बनाया। और इसमें लिखते हैं stayed at Dhaka University for several months in early 1990s when Khaleda Zia was in power and Bangladesh had bitter dispute with India over issues लिख रहे हैं। और इसमें इन्होंने लिखा but I was treated with lots of love and respect by professors and students Hasina is supposed to be India's friend कि कह रहे हैं कि मैं उस वक्त भी रहा जब खालिदा जिया जो है और इंडिया के साथ बांग्लादेश का एक बिटर किस्म का डिस्प्यूट चल रहा था। इन्होंने जो वीडियो नाज़रीन कराम इस वक्त शेयर की है सोशल मीडिया के ऊपर प्रोफेसर साहब ने, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप बल्कि इस वीडियो के कुछ मंदरजात जो हैं वो मुलाहिजा फरमाए, मैंने और भी वीडियोज आपको दिखानी है। ये नाज़रीन कराम आप देख सकते हैं और ये चीयर कर रहे हैं। ये इंडिया वाले मामलात नहीं है जो इंडिया के अंदर था कि सांप सूंघा हुआ था क्राउड को और ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर खेलते थे और ये इतनी बड़ी तादाद में students, obviously South Asia, Pakistan, India, Bangladesh, even अब now Afghanistan, cricket craze है और इस तरह से चीयर कर रहे हैं, ऐसे शायद ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी ना किया गया हो। पाकिस्तानियों को भी नहीं फर्क पड़ता था, लेकिन ये टॉन्ट्स मारते हैं, ये गुरूर करते हैं, ये अजीबो गरीब काम करते हैं, दूसरों की हार जिसमें इनका लेना देना नहीं है उसमें आके ये लुडियां और भंगड़े डालते हैं। तो ये पूरी दुनिया देख रही है। Even with Bangladeshi cricketing fans इन्होंने यही हरकत की, यही इन्होंने अजीबो गरीब मामला किया। और ये वीडियो आपके सामने चल रही है कि किस तरह के मनाजिर हैं, क्या सूरत हाल रही वहां पे। और इस सब के अंदर कुछ जो डेवलपमेंट्स मैंने आपके सामने रखनी है और कुछ जो लोगों की वहां पे बातें हैं वो समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, जिनसे आपको समझ आएगी। इंडिया की बहुत बड़ी बड़ी इन्होंने अभी ये 10 मिलियन यूएस डॉलर से फिल्म बनाई, बहुत से प्रोपेगेंडा मूवीज बनाते हैं, बहुत सा प्रोपेगेंडा करते हैं। लेकिन यहां पर नाज़रीन कराम जो इंपॉर्टेंट चीज है वो सब ने देखी कि सूरत हाल असल में क्या है, हकीकत असल में क्या है। अब जरा एक और क्लिप जो है वो आपके सामने चलवाते हैं जो वहां के मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है।
Okay.
Melbourne, Sydney, Perth, Brisbane কিংবা ভিক্টোরিয়া নয়, এটা ঢাকা। অজিদের বিশ্বকাপ জয়ের উচ্ছ্বাস আছড়ে পড়েছে বঙ্গদেশে। টিএসসি যেন এক খণ্ড আহমেদাবাদ। আভিজাত্যের রং ছাপিয়ে বেদনার রং নীলে আচ্ছাদিত গোটা ভারত। তবে তাতে থোড়াই কেয়ার বাংলাদেশের ভক্তদের। নেচে গেয়ে তারা উদযাপন করেছেন অস্ট্রেলিয়ার অনবদ্য মুহূর্ত।
আজকে হচ্ছে বাংলাদেশের জন্য ঈদের দিন, চাঁদ দেখা গিয়েছে।
ফাইনাল ম্যাচে এক লাখ তিরিশ হাজার দর্শকের এগেনস্টে অস্ট্রেলিয়া জিতলো, অবশ্যই একটা ভালো লাগা কাজ করতেছে।
Okay.
অস্ট্রেলিয়ার প্লেয়ার এক একটা চার মারছে, মনে হচ্ছে সাকিব শান্ত চার মারছে ভাই, পরান জুড়াই যাইতেছে।
Okay.
নাচানাচি মানে অস্ট্রেলিয়া, অস্ট্রেলিয়া দল মানে নাচানাচি আর উল্লাস।
বাসা থেকে এসেছিলাম মূলত কোচিংটা ফাঁকি দিয়ে, কারণ ইন্ডিয়ার হারাটা আমি দেখবো। আমার।
আর একটা শান্তি লাগবে রাতে একটা সুন্দর ঘুম হবে।
जी नाज़रीन इकराम, आपने ये इनकी नौजवानों की वहाँ पे गुफ्तगू सुनी कि ये क्या कह रहे हैं, और इस सब के अंदर बांग्लादेशी टाइगर्स जो हैं उन्होंने सेलिब्रेट की है इंडिया की ये हार, और इसमें ऑस्ट्रेलिया की विक्ट्री नहीं, पाकिस्तान में इवन पेशावर में लोगों ने हवाई फायरिंग की, ऑल्दो ये नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये खुशी का एक इजहार है लोकल। और इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि अब जो इंडियन अकाउंट्स हैं वो क्या लिख रहे हैं जी, इनके जो बिल्कुल नेशनलिस्ट अकाउंट्स हैं वो बांग्लादेश के खिलाफ ट्वीटें कर रहे हैं, इनसे ये भी नहीं हजम हो रहा कि वो सेलिब्रेट कर रहे हैं, और लिख रहे हैं कि मुझे पता है कि जी पाकिस्तान एक इनकी है ये स्वाथी बिलाम, इन्होंने लिखा ये नेशनलिस्ट हैं और इन्होंने लिखा हुआ है भारत, I love Bharat, मैं नेशनलिस्ट हूँ बड़ी शदीद किस्म की, और इन्होंने लिखा हुआ है कि पाकिस्तान तो हमसे नफरत करता ही करता है, लेकिन ये क्यों हमसे मोहब्बत करते हैं, हमने तो इन्हें आज़ाद करवाया था, और ये आज़ाद आपने नहीं करवाया था, आज़ादी जो होती है वो खुद ही नेशंस हासिल करते हैं। ये जो क्रेडिट इंडिया लेके मामा चाचा बनने की कोशिश करता है ना, ये भी सारी दुनिया को पता है, इंडिया की हकीकत जो है वो भी सबके ऊपर आपको पता है कि आश्कार है। अब यहां पर नाज़रीन इकराम एक और वीडियो क्लिप है जो मैंने आपके सामने चलवाना है, आप जरा सुनते जाएं लोगों की बातें, लोग क्या कह रहे हैं।
বিপক্ষে যদি কলা গাছও খেলে আমরা সে কলা গাছের সাপোর্টার হবো, কিন্তু ভারতের সাপোর্টার হবো না।
इंडिया ने अपना औकात देखा दिया।
কারণ তারা চোর, তারা সবসময় চুরি করে। তারা একটা উইকেটও চুরি করলো, আপনারা সবাই দেখলেন যে তারা উইকেট চুরি করলো।
ইন্ডিয়ার হারাতে জিতেছে গোটা ক্রিকেট বিশ্ব, জিতেছে দক্ষিণ এশিয়া ক্রিকেট।
বাসায় কাজের জন্য বুয়া খুঁজে পাওয়া যায় না, টিএসসি তাই সাথে কি ইন্ডিয়া সবাই বুয়া বুয়া।
খুব ভালো লাগতেছে, খুব ভালো লাগতেছে, আনন্দের ঝর্ণা বয়ে যাচ্ছে। তারা যে কান্না করতেছে এটাই আমাদের সুখ।
একসাথে জিতেছে দক্ষিণ এশিয়া। চুরি সব জায়গায় চলে না, সবার সাথে চলে না। এক কথা ইন্ডিয়া বুয়া, ইন্ডিয়া বুয়া।
जी नाज़रीन इकराम, आपने ये वीडियो देखी और ये जो बात करते थे कि दो कौमी नज़रिया, टू नेशन थ्योरी, अदावतें थीं, तगाफुल था, रंजिशें थीं, मगर बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। ये शेर लिखा था आ, हमने आ, जो बांग्लादेश जब अलहदा हुआ उसके ऊपर, और यही हकीकत है। लेकिन इंडिया के इस सब के अंदर पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं है, बांग्लादेश वालों का भी। This is India जो अपने ट्रू कलर्स दिखाता है और वहाँ की youth, enlightened youth, educated youth जो है, they know the reality of this country कि ये हकीकत में क्या है। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो आपके सामने रखनी थी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।
वीडियो आप लोगों ने देख लिया, आपको पता चल चुका होगा इस टाइम पे ढाका सिटी के अंदर काफ़ी लोग खुश है, काफ़ी सेलिब्रेशन हो रही थी सिर्फ और सिर्फ इसकी बिहाफ पे कि ऑस्ट्रेलिया ये मैच जीत चुकी है, ऑस्ट्रेलिया फाइनल जीत चुकी है। और आप सबको पता है कि फाइनल के बाद इंडिया हार का सामना करना पड़ा इंडिया को काफ़ी। एक तो उन्होंने वैसे ही चीटिंग करके फाइनल तक आ गए थे, दस मैचेस सारे के सारे उन्होंने जीते। हो सकता है कि एक दो उन्होंने वैसे जीते होंगे, बट अगर बाकी मैचेस को देखा जाए तो और स्टार्टिंग में टॉस उछालते हुए सबको अगर टॉस दिखाया नहीं जा रहा था कैमरे के ऊपर और जो जगह पे, जिस जगह पे सिक्के को उछालना था, वो चीज़ सही तरीके से नहीं दिखाई, सारी गलत जगहों पे की जा रही थी, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग कंट्रोवर्सी भी कर रहे थे, इसके ऊपर बात भी कर रहे थे कि इंडिया काफ़ी अच्छे तरीके से नहीं खेल रहा। खैर, पाकिस्तान के लोग भी खुश है बांग्लादेश के लोग भी खुश है, इंडिया के लोग काफ़ी नाराज़ है, काफ़ी खफा है, और किस तरीके से इस टाइम पे बांग्लादेश के अंदर काम हो रहा है वो आप सब लोगों ने देख लिया। किस तरीके से बांग्लादेश के लोग जो है इस टाइम पे सेलिब्रेट कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया की जीत को।